हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Litti Chokha, जो कि बनारस का बहुत ही सुप्रसिद्ध और लोकप्रिय व्यंजन है, जिसको बहुत लोग वार, वाराणसी के नाम से भी जानते हैं। तो उस ज़िले में ये बहुत पसंद किया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम आटा तैयार कर लेते हैं। हमने ले लिया है चार से पाँच कप गेहूं का आटा। इसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग सोडा, एक चम्मच अजवाइन और चार से पाँच चम्मच हमने डाल दिया, क्योंकि आटा मेरा ज़्यादा है तो हमने इसमें चार से पाँच चम्मच देसी घी ले लिया है गरम करके। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। बस हमें इन सब चीज़ों को अच्छे से आटे में मिक्स करना है, कोई हमको खस्ता नहीं करना है, कोई इसका लड्डू बना के नहीं देखना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो तैयार कर लेंगे। डो ऐसा होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो क्योंकि ये जो है Litti Chokha या बाटी जो बोलते हैं आप, ये हम कुकर में बनाएंगे आज, तो फैल जाएगा अगर गीला रहेगा तो, और बहुत ज़्यादा सख्त रहेगा तो जो हमारे घर में बड़े बुज़ुर्ग होते हैं वो नहीं खा पाएंगे। तो इसीलिए एक मीडियम क्वालिटी का आप आटा गूँथिए, एकदम जो है नॉर्मल सा डो बनाइए आटे का, और उसके बाद इसको एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। तो आटा हमारा तैयार हो गया है। चलिए हम भरते की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है तीन ये बैंगन ले लिए हैं, इसको हमने धुल के साफ़ कर लिया है, टावल से पोंछ लिया है। चार टमाटर ले लिया है। अब इस बैंगन को हम कट करेंगे। हम तो इसमें चार तरफ से चीरा लगाएंगे कि कहीं इसमें कोई कीड़े वगैरह तो नहीं है। वैसे तो दो ही तरफ से लगाते तो भी दिख जाता, लेकिन थोड़ा सा अपनी संतुष्टि के लिए हमने इसमें चारों तरफ से चीरे लगाए हैं और इसके बीच में हम भरेंगे लहसुन। अब इसमें हमने लगा दिया है सरसों का तेल, और वो तेल हमने लगा के इसको रख दिया है गैस पर भुनने के लिए। तो इस बैंगन में भी लगा के एक बार देख लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो बाटी चोखा या Litti Chokha जिसे आप बोलते हैं, ये बहुत टेस्टी होता है बनके। तो देखिए मैंने देख लिया है, इसमें भी कोई कीड़ा नहीं है, बैंगन मेरा बिल्कुल ताज़ा है। तो इसको भी मैंने गैस पे रख दिया। इसी तरीके से तीनों बैंगन और टमाटर मैं गैस पे रख दूंगी भुनने के लिए। तो ये देखिए, और ऐस इसको कट करने से इसमें जो चीरा हम लगा देते हैं बैंगन में, तो ये बैंगन बहुत जल्दी पक भी जाता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए बैंगन हमारा पक के तैयार हो गया है और टमाटर भी पक गया है। अब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो, क्योंकि मैंने इसमें सरसों का तेल लगा दिया था, तो इसका छिलका जो है वो बहुत आसानी से निकल जाएगा। थोड़ी सी आवाज़ मेरी आज भारी लग रही है क्योंकि मुझे बहुत जुकाम हो गया है, तो गला भी थोड़ा ख़राब है। तो आप लोग बिल्कुल भी थोड़ा वो मत कीजिएगा कि आवाज़ मेरी थोड़ी चेंज है इसमें।
तो बैंगन और टमाटर हमने छील के ले लिया है। अब इसको हम मैसर की सहायता से अच्छे से मैश कर देंगे। फ्रेंड्स, जब हम आलू का भरता लगाते हैं ना तो हम कितना भी कोशिश कर लें इसको जो है मैसर से मैश करने की, लेकिन पता नहीं क्यों जब तक हाथ नहीं लगाते हैं इस बैंगन के भरते में ना, तब तक लगता है कि भरता कंप्लीट नहीं हुआ। तो मुझे ऐसा लगता है मैं जब तक हाथ से नहीं मसलती हूँ, क्योंकि इसमें हमको लगता है लहसुन वगैरह जो हमने डाला है कहीं खड़ा खड़ा रह जाएगा। वैसे हाथों से मैश करो तो एक एक चीज़ अच्छे से, वैसे मैश हो गया है ये, लेकिन इसमें नमक वगैरह सब मैं हाथों से मिक्स करके अच्छे से लगाऊँगी। अब ये देखिए आलू, टमाटर और बैंगन मिक्स करके तैयार कर लिया। इसमें हमने डाल दिया है हरी प्याज, हरी मिर्च, हरी धनिया, अदरक के कुछ टुकड़े, लहसुन के टुकड़े बारीक बारीक कट करके हमने ले लिए हैं। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए, मैंने थोड़ी डाली है हरी मिर्च, बहुत एक दो, और हरी धनिया डाल दिया है इसमें। अब इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल, नमक और इन सब चीज़ों को जो है देखिए सरसों का तेल अच्छे से डालिए, कच्चा ही सरसों का तेल पड़ेगा, आप गरम करके नहीं डालें इसमें, तभी इसका टेस्ट आता है चोखे का। तो ये देखिए चोखा भी हमारा आलू, बैंगन और टमाटर का चोखा भी बिल्कुल बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। हम लोग इसको भरता भी बोलते हैं, हमारे वहाँ पे गोंडा ज़िला में इसको भरता भी बोला जाता था। तो देखिए ये भी बाटी तो अभी हम तैयार करेंगे, चोखा भी हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। हाथों से देखिए हम मिक्स कर रहे हैं, जब हम हाथों से मिक्स करते हैं ना तब थोड़ी तसल्ली हो जाती है कि हाँ चोखा अच्छे से तैयार हो गया है मसल के। देखिए एक लहसुन का हमको मिल गया साबुत इसमें। अब इसको मैं बारीक बारीक कट करूँगी। कभी कई बार ऐसा होता है कि बीच में कुछ ना कुछ ऐसे रह जाता है, तो फिर जब वो खाओ और बीच में पड़ता है ना तो फिर अच्छा नहीं लगता। और देखिए मैसर में नहीं पता चल रहा था। तो अब ये फाइनली कंप्लीट हो गया है। इसको मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र करके रख देती हूँ फ्रेंड्स। ये देखें, अब मैंने हरी चटनी थोड़ी सी इसमें मिला देती हूँ। हरी चटनी मैंने बनाई थी नींबू, हरी धनिया और अदरक से, तो वो भी मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। लेकिन उसके पहले मैंने कटोरी में थोड़ा सा चोखा निकाल लिया है पापा के लिए, क्योंकि पापा ज़्यादा कड़वा नहीं खाएंगे मिर्च मसाले की चीज़, तो उनके लिए मैंने अलग से निकाल के रख दिया है। उसके बाद मैंने अपने सभी लोगों के लिए चटनी इसमें मिक्स कर दिया है चोखे में। अब ये चोखा बनके तैयार हो गया है। इसको मैं एक बाउल में निकाल के रख लेती हूँ फ्रेंड्स। और उसके बाद चलिए सत्तू की तैयारी कर लेते हैं। तो ये चना था मेरे पास भुना हुआ, 500 ग्राम चना था, उसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। अब क्योंकि मैंने तुरंत ही पीसा है इसको मिक्सी में, तो मैं इसको छन्नी से छानूंगी भी, क्योंकि एक एक दो दो टुकड़े उसमें चने के ऐसे थे जिस पे छिक्कल भी लगा हुआ था। तो ऐसा करने से ये छन्नी में मेरे जो मोटे मोटे पीसेस होंगे और जो छिलका होगा उसका, वो निकल जाएगा।
तो ये देखिए, सत्तू भी तैयार हो गया है। इसमें हम मिला देते हैं हरी मिर्च, अदरक, लहसुन बारीक बारीक चॉप करके मिलाइए एकदम। अजवाइन क्रश करके डाल दीजिए, थोड़ी सी कलौंजी डाल दीजिए और थोड़ी सी कलौंजी भी हाथों से क्रश करके ही डाल दीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर दीजिए इसमें, थोड़ा सा नमक, नींबू का रस और अचार का मसाला। अगर आपको अचारी फ्लेवर चाहिए तो थोड़ा सा अचार का मसाला डालिए, हरी धनिया डालिए और सरसों का तेल डाल दीजिए। इन सब चीज़ों को डालकर काली मिर्च थोड़ा सा ज़रूर डाल दीजिएगा। मैंने हरी मिर्च कम डाली है, ये देखिए मैं नींबू का रस ऐड कर रही हूँ इसमें। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हाथों से मसल कर सत्तू तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, इस बाटी और लिट्टी चोखा के पीछे एक बहुत ही अच्छी कहानी है। ये लिट्टी चोखा मेरे नाना बनाते थे, उनको बहुत पसंद था ये बनाना और बहुत अच्छा बनाते थे वो। वो तो आग में भून के बनाते थे, उनके जैसा तो कभी मैं सोचूं भी तो नहीं बना सकती हूँ, कभी कोई नहीं बना सकता है फ्रेंड्स। तो अगर आपको थोड़ा सा बाइंडिंग वाला पेस्ट चाहिए हो तो थोड़ा थोड़ा आप पानी ऐड करके इसमें मिला लीजिए। बहुत से लोग ये चाहते हैं कि मैं छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर लिट्टी में रखूँ तो आप मिला लीजिए, लेकिन मैं नहीं मिला रही हूँ क्योंकि मेरे नाना ऐसे ही बनाते थे सूखा सूखा, तो मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया है, पानी छिड़क दिया है कि थोड़ी नमी आ जाए सत्तू में। तो बस फिर ये अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए मेरा ये तैयार हो गया है सत्तू। मैं उतना अच्छा तो नहीं बना पाई हूँ, ना ही कभी बना पाऊँगी। आज मैं उन लोगों के जाने के बाद पहली बार ये अपने हाथों से ट्राई कर रही हूँ, वरना मैं, मुझे पता था कि उन्होंने मुझे बताया था कि ऐसे बनाना है, और लेकिन मैं कभी बनाती नहीं थी। हमेशा ये लोग जब कहते थे तो मैं किसी से बनवा लेती थी, लेकिन आज मैं बहुत हिम्मत बाँध के बनाती हूँ। तो मैंने सोचा कि बना लेती हूँ एक बार, चलिए देखते हैं कब तक नहीं बनाएंगे। तो इसी तरीके से वो बनाते थे, वो तो आग में सेकते थे फ्रेंड्स, और अपने अंगोछे से उसको साफ़ करते थे और घी में डुबो के देते थे खाने के लिए। तो इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी कहानी है फ्रेंड्स, तो उसको छोड़िए। देखिए इसी तरीके से आप छोटी-छोटी लोइयाँ अपने अकॉर्डिंग साइज़ ले लीजिए और तोड़ लीजिए, और तोड़ने के बाद में इसकी छोटी-छोटी गोलियाँ इसको अंदर भरते हुए, जैसे हम लोग आलू का पेस्ट या दाल की पूड़ी बनाते हैं वैसा भरते हैं, उसी तरीके से बना बना के आप रख लीजिए। देखिए मैं एक के बाद एक ऐसे बना लेती हूँ और बनाने के बाद इसको गोल गोल करके रख लेती हूँ। मैं छः से सात लोइयाँ बना के रख लूँगी। अगर हम ये कुकर में बनाते हैं, मैं थोड़ा बड़ा बड़ा भी बना रही हूँ फ्रेंड्स। अगर हम ये कुकर में बनाते हैं ना तो ये बहुत जल्दी जल्दी बन जाता है। बस कुकर में बनाने से पहले आपको क्या करना है कि आपको उसकी सीटी निकाल देना है और उसकी रबड़ भी निकाल दीजिए जो लगी होती है। बिसल और रबड़ दोनों निकाल दीजिए। देखिए कितना फटाफट से बन जाता है। और बस क्या होता है कि इसकी तैयारी करने में टाइम लगता है। आप सत्तू अगर मिला के रखे हैं तो आप बहुत जल्दी जल्दी बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आटा भी आटे में आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा जब आप आटा लगा रहे हैं तो ज़रूर डालिए, मैंने बताया है उसमें। बेकिंग सोडा डालने से आपका, आपकी जो बाटी है वो बहुत अच्छी फूल के आती है और सॉफ्टनेस भी उसकी बनी रहती है। तो एक बार में देखिए इसमें मेरे छः बाटी आ गई है, अभी मैंने छः ही बनाई थी, वैसे तो इसमें आ जाएगी सात। तो देखिए मैंने सीटी और रबड़ दोनों निकाल दिया है और इसके अंदर मैंने डाल दिया है दो चम्मच देसी घी और उसके बाद मैं इसको गैस पे रख दूँगी। अभी देखिएगा फ्रेंड्स, फटाफट से बन जाती है ये बाटी। मैं ऐसे ही बनाती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे आग वगैरह अवेलेबल नहीं है। वैसे तो गैस पे भी आप जाली रख के सेक के बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी बनती है, लेकिन वो थोड़ी सी कड़ी बनती है और घर में इसीलिए सब लोग ये वाली ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मैं ये वाली बना रही हूँ क्योंकि ये थोड़ी सॉफ्ट भी रहती है और सब लोग, पापा मम्मी सब लोग खा भी लेते हैं। देखिए कितनी जल्दी लाल हो गई है और इसको कुकर को उतार दिया है, उसके बाद पलट दिया है और फिर एक बार लगा देती हूँ बंद करके। और थोड़ी देर चलने के बाद आप ऐसे गैस पे इसको चलाते रहिए और इधर उधर से घुमा दीजिए कुकर को पकड़कर। उसके बाद आप किसी पकड़ की सहायता से और चिमटे से जो है आप इसको, एक गरम बहुत होती है ये कुकर भी आपका गरम हो जाता है, तो आप चिमटे की सहायता से इसको एक एक बाटी पकड़ कर निकाल लीजिए फ्रेंड्स। और बहुत टेस्टी ये देसी घी में बाटी बन के आती है, सबको बहुत पसंद आती है। एक बार मैं कहूँगी कि आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए मेरी बाटी तैयार हो गई है। तो आप हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये लिट्टी चोखा की रेसिपी या बाटी चोखा जो आप लोग बोलते हैं, क्योंकि हमारे नानी के यहाँ इसको लिट्टी चोखा बोला जाता था, तो आप बताइए कि आपको हमारे लिट्टी चोखा की रेसिपी कैसी लगी। मैंने चोखा भी रख दिया है, थोड़ी चटनी भी डाल दिया है और इसके साथ मैं आपको दूँगी हरी मिर्च फ्राई करके। तो दो मैंने हरी मिर्च यहाँ पे रख दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, तो बताइए आपको हमारी ये लिट्टी चोखा की रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। और ये हमारे Bihar और Uttar Pradesh की और हमारे बनारस ज़िले की, वाराणसी की बहुत ही बहुत फेमस डिश है। प्लीज़ लाइक करें।